आज मैं आपको बताऊंगी कि आप दो रुपये की इस पाउडर की मदद से अपने बिजली के बिल में कितनी वाज़ेह कमी कर सकती हैं। इस दो रुपये के पाउडर की मदद से आपकी फ्रिज कूलिंग भी ज़्यादा करेगी और बिजली भी कम खर्च होगी। दो रुपये के इस पाउडर की मदद से आप अपनी बिजली के बिल में वाज़ेह कमी खुद महसूस करेंगी। आगे आने वाली है बकरा ईद, तो बकरा ईद पे मुसलसल फ्रिज के इस्तेमाल की वजह से बिल बहुत ज़्यादा आता है। ऐसी ज़बरदस्त टिप आप लोगों को बताने जा रही हूँ जिसकी मदद से आप लोगों का बिजली का बिल बहुत कम आएगा और आप लोगों के साथ इंतहाई सस्ता और सफाई में हैरान कर देने वाला ऐसा ज़बरदस्त क्लीनर शेयर करने वाली हूँ जिसकी मदद से आप लोग के पूरे घर की टाइल्स, फर्श, पत्थर हो, इवन के कोई भी फर्श हो, इतना ज़बरदस्त चमक जाएगा कि आप उसका रिज़ल्ट देख के बिल्कुल हैरान हो जाएंगी। बहुत सस्ता क्लीनर है ये। और इसके साथ साथ चावलों में जब इस तरह का कीड़ा लग जाए तो हम उसको किस तरह से सेव कर सकते हैं। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम जी, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? मैं हूं maham malik, आपकी होस्ट। तो टाइम को ज़ाया किए बगैर वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग, यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। और जो मेरे चैनल पर न्यू हो ना तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आप लोग के लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ लेकर आती हूँ। तो सबसे पहले हमें चाहिए जी चावल कच्चे, उनको हम लोग भिगोएंगे। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। इनको हम लोग भिगो के ना कुछ देर के लिए रखेंगे। बेसिकली हमें चाहिए इनका वाटर, अच्छी तरह से हम लोग इनका वाटर निकाल लेंगे ताकि जितने भी इसके अंदर फ़ायदे होंगे ना वो सारे पानी के अंदर चले जाएंगे, चावलों के फ़ायदे। शायद कि आप लोगों को ये बिल्कुल भी पता ना हो कि चावलों के अंदर, चावलों के पानी के अंदर ना क्लीनिंग की इतनी ज़बरदस्त क्वालिटीज़ होती हैं। ये क्लीनिंग के लिए बेस्ट माना जाता है चावलों का पानी। अब ये हमारे पास चावलों का पानी आ गया है। चले आए बताती हूँ कि अब हमने इसको क्या करना है। अब हम लेंगे इसी चावलों के पानी को चूल्हे पे रख देंगे, ठीक है। चूल्हे पे रखने के बाद हम इसमें दो से तीन चीज़ें ऐड करेंगे। तो आप लोग वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा और इसको गौर से देखिएगा ताकि कोई भी स्टेप मिस ना हो। हम इसमें डालेंगे शैम्पू, कोई भी शैम्पू आप ले सकते हैं किसी भी ब्रांड का। इसको अच्छी तरह से हम लोग मिक्स कर लेंगे। बहुत महंगे महंगे क्लीनर्स आप लोग लेकर आते होंगे बाज़ार से, लेकिन यकीन करें कि टिप्स और ट्रिक्स इसी को कहा जाता है कि आप लोग दिमाग से आइडियाज़ लगा के घर में ही बहुत सस्ते में इतने ज़बरदस्त क्लीनर बनाएं और अपने पूरे घर को चमकाएं। ये एक ऐसा क्लीनर है कि आप इसको किचन वॉल्स के लिए, अपने चूल्हे साफ़ करने के लिए, पूरे घर को क्लीन करने के लिए इस्तेमाल कर सकती हैं। अब इसमें जो तीसरी चीज़ मैंने डाली थी ना, वो मीठा सोडा था, जो आपको पता ही है कि क्लीनिंग के लिए कितना ज़बरदस्त माना जाता है। इसको ठंडा कर लिया था मैंने, अब इसको एक बर्तन में शिफ्ट कर दिया। अब बताती हूँ हम इसको किस तरह से क्लीन करेंगे। आप लोग के सामने क्लीन करके भी दिखाऊंगी आप लोगों को। तो पहले मैं आप लोग को दिखा रही हूँ कि फ़र्श की हालत, उसके बाद सफाई के बाद भी आप लोग खुद डिफरेंट देखेंगे बिफोर और आफ्टर में कितना फ़र्क आया है। तो इसको अच्छी तरह से हम किसी स्पंज की मदद से अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे। आप लोग के सामने मैं इसको साफ़ करके दिखा रही हूँ। इतना ज़बरदस्त इसका रिज़ल्ट है कि आप लोग महंगे तरीन क्लीनर को आज के बाद ख़रीदना बिल्कुल छोड़ देंगे। आप लोग को बहुत ज़्यादा इंतज़ार नहीं करवाऊंगी, रिज़ल्ट आप लोग को दिखा रही हूँ मैं। आप लोग खुद देख सकते हैं, एक कपड़े की मदद से मैं इसको साफ़ करके दिखा रही हूँ कि आप लोग देखें फ़र्श कितना ज़बरदस्त तरीके से चमक गया है। इतना ज़बरदस्त ये क्लीनर है, आप लोग भी इसको बनाएं और ये आप लोग के फ़र्श के लिए बिल्कुल सेफ़ है। ना तो इससे टाइल ख़राब होगी और ना ही आप लोग का पत्थर ख़राब होगा। बेफिक्र होके इसको ट्राई कीजिए। अब मैं आप लोगों को वॉशरूम की टाइल के ऊपर इसको इस्तेमाल करके दिखा रही हूँ। आप लोग बिफोर देख चुके हैं और आफ्टर भी आप लोग ज़रूर देखिएगा। इसको अच्छी तरह से हम लोग ना एक ब्रश की मदद से लगा देंगे ताकि अच्छी तरह से ये सफाई में ना बहुत ज़बरदस्त आप लोग को रिज़ल्ट दे। मुझे आप लोगों को बहुत thank you कहना था कि आप लोग मेरी वीडियोस को इतना पसंद करें, इतना अप्रिशिएट कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे। इसी तरह से मेरी वीडियोस को प्यार देते रहिएगा। अब मैं आप लोगों को पानी से वॉश करके दिखा रही हूँ। आप लोग खुद देख सकते हैं कि फ़र्श कितना साफ़ सुथरा हो गया है। अब वाइपर लगा के भी आप लोग को दिखा रही हूँ, एक चमक आ गई है फ़र्श के अंदर। बिल्कुल सेफ़ है ये आप लोगों की टाइल्स के लिए। बेफिक्र होके इसको इस्तेमाल करें। आप लोग की टाइल्स में एक ख़ास किस्म की चमक आ जाएगी और अब आप लोग ना महंगे तरीन क्लीनर लेना बिल्कुल छोड़ देंगे। चलते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो नेक्स्ट टिप में मैं आप लोग को बता रही हूँ कि हम साबुन को ज़ाया होने से किस तरह बचा सकते हैं, क्योंकि छोटे बच्चे होते हैं घर में, बार बार हाथ धोते हैं, साबुन गीला होता है और साबुन इस तरह से ना सारा ख़राब हो जाता है। जब पानी लगता है तो वेस्ट हो जाता है। तो आप लोग क्या करें, एक खाली बोतल की कैप लेके ना इस तरह नीचे लगा दें, आप लोग चिपका दें, खुद ब खुद ही चिपक जाएगी और इस तरह से साबुन आप लोगों का गीला भी नहीं रहेगा, जल्दी खुश्क हो जाएगा और वेस्ट भी नहीं होगा। I hope कि आप लोगों को ये छोटी सी टिप पसंद आई होगी। तो चलते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। नेक्स्ट टिप भी आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त और मोस्ट इम्पोर्टेंट टिप है। आप लोगों ने क्या करना है, बोरिक पाउडर जो होता है ना, जो हम लोग कैरम बोर्ड के ऊपर डाल के उसको खेलते हैं, तो वो बोरिक पाउडर आप लोग ले लें और उसमें हम लोग हल्दी ऐड करेंगे। ये इतना ज़बरदस्त तरीका है काकरोचेस वगैरह को अपने किचन से भगाने का। छोटे काकरोच हों या बड़े हों, हर कोई इन काकरोचेस से बहुत तंग है। तो यकीन करें जब आप इस टिप को ट्राई करेंगी ना, आप लोग को इसके हंड्रेड परसेंट फीडबैक मिलेंगे। आप लोग ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा। ज़ीरो कास्ट ये टिप है, क्योंकि आप लोगों के घर में ही मौजूद होगा कैरम बोर्ड। मेरे घर में भी था, तो मैंने हल्दी में डाल के इसको लगाया। जब मैंने इसको लगाया उसके बाद मुझे अपने किचन में कॉकरोचेस नज़र नहीं आए। आप लोग भी इस टिप को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। इस टिप में मैं आपको बताने जा रही हूँ कि हम चावलों को सुसरी से किस तरह बेसिकली सेव कर सकते हैं। सुसरी आप लोगों को पता है कि चावलों को बिल्कुल ख़त्म कर देती है। तो इस मौसम में सुसरी या सुंडी वगैरह लगना ना बहुत आम सी बात होती है गर्मियों में ख़ासकर। तो आप लोगों ने क्या करना है, एक साबुन ले लेना आप लोगों ने, ठीक है। उसका ऊपर से हम लोग ना मुंह खुला छोड़ देंगे। यकीन करें इस टिप की मदद से ना आप लोगों के चावलों से सुसरी बिल्कुल भाग जाएगी और सुंडी भी नहीं लगेगी, क्योंकि आप लोगों को पता है साबुन जरासीम को ख़त्म करता है। और मैंने लिया भी यहाँ पे डेटॉल का साबुन है, आपको पता है कि डेटॉल कितना ज़बरदस्त माना जाता है। चलें आए जी, चलते हैं अपनी मोस्ट इम्पोर्टेंट टिप की तरफ। तो एक दो रुपये की चीज़ की मदद से हम अपने फ्रिज में इतनी ज़बरदस्त सी कोई चीज़ करेंगे जिसकी मदद से ना हमारा बिजली का बिल बहुत कम आएगा। आप लोगों ने क्या करना है, एक आप लोगों ने ना लेमन ले लेना है, ठीक है, उसको हम लोग काट लेंगे और उसी जो दो रुपये का पाउडर है ना वो इस लेमन के ऊपर हम अप्लाई कर देंगे। ये है जी हमारे पास नमक। यकीन करें आप हैरान हो जाएंगे कि ये दो रुपये का दो रुपये का पाउडर लगाया हुआ था तो निकला ये नमक है। जी हाँ, ये बिल्कुल नमक ही है। इस नमक की मदद से हम लोग इतना ज़बरदस्त एक जुगाड़ लगाएंगे ना कि आप लोगों का बिजली का बिल बहुत कम आएगा। आप लोग इस टिप को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आगे आ रही है बकरा ईद, तो बकरा ईद पे आप लोग के लिए ये टिप बहुत ही ज़्यादा कारआमद होगी। इसकी मदद से आप लोग का बिजली का बिल आप लोग वाज़ेह उसमें कमी देखेंगे। हम लोग इसको अच्छी तरह से पूरी फ्रिज में अपनी लगा देंगे, क्योंकि लेमन में इतनी ज़बरदस्त क्वालिटीज़ होती हैं। जरासीम को भगाने के साथ साथ ये आप लोगों का जो गोश्त है ना उसको सेव करेगा, लेमन जल्दी ख़राब नहीं होने देगा गोश्त को। और जो नमक हमने यूज़ किया है ना लेमन के साथ, उसका बेसिकली काम बर्फ़ के पहाड़ बनने से रोकना है फ्रिज को, क्योंकि जब बर्फ़ के पहाड़ बनती है ना फ्रिज में तो उसकी वजह से बिजली का बिल बहुत ज़्यादा आता है। तो मैं आप लोग के साथ वो वीडियोस शेयर करती हूँ जिनसे मुझे फ़ायदा होता है। ये मेरे ज़ाती तजर्बात होते हैं जो मैं आप लोग के साथ शेयर करती हूँ ताकि आप लोग भी इससे भरपूर फ़ायदा उठाएं। यकीन करें इस टिप की मदद से मेरा बिजली का बिल वाज़ेह कमी महसूस हुई है। उसमें मेरे बिजली का बिल तकरीबन दो ढाई हज़ार आता है, इससे ज़्यादा नहीं आता। आप लोगों को भी इसी तरह से फ़ायदा होगा। I hope कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।